नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आपको एक IVF सेंटर कैसे सेलेक्ट करना चाहिए। सबसे पहले आपको IVF सेंटर में पर्सनली जाना चाहिए और IVF सेंटर का निरीक्षण करना चाहिए। उसमें आपको क्या क्या चीजें देखनी चाहिए? पहला, आपको यह देखना चाहिए कि वहां आधुनिकतम तकनीक व नए प्रकार के उपकरणों का इस्तेमाल होता है कि नहीं। दूसरा, आपको यह पता करना चाहिए कि वहां के डॉक्टर्स और embryologist highly qualified, highly experienced और फुल टाइम हैं कि नहीं। तीसरा, आपको वहां बैठे पेशेंट से बात करनी चाहिए और IVF सेंटर के बारे में और उसके सक्सेस रेट्स के बारे में जानकारी प्राप्त करनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपको IVF के बारे में और जानकारी प्राप्त करनी हो या हमारे स्पेशल डिस्काउंटेड पैकेजेस और ऑफर्स के बारे में जानना हो तो नीचे दिए गए नंबर पर बेबी जॉय IVF को आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।